चुनाव आयोग की फटकार के बाद शिक्षा विभाग ने प्रदेश के करीब सवा लाख स्कूलों में बिजली उपलब्द कराने का निड़ने लिया है साथ ही स्कूल में शोचाले पीने का पानी सहित अन्य बुन्यादी सुविधाय भी उपलब्द करवाने का प्रयाश शुरू कर दिया है और तलब है कि नवंबर माह में विधानसवा चुनाव होने हैं और मतदान के लिए अधिकांश केंद्र सरकारी स्कूलों में ही बनाये जाते हैं आयोग ने अपने स्तर पर कुछ सरकारी स्कूलों का सर्वे किया तो पता चला कि कई स्कूलों में बिजली कनेक्शन ही मौजूद नहीं है इस पर आयोग द्वारा शिक्षा विभाग को आदेश दिया गया जिसके चलते अब विभाग सतरकता बरत रहा है